हाय दोस्तों, एक नई वीडियो में फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने त्रिकोणमिति कक्षा 10 की प्रश्नावली 10.1 को, उसमें से हमने 5 सवाल को हल किया था। इस वीडियो में हम छठवें सवाल से आगे हल करेंगे। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां से आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। हमने छठवें सवाल है, यदि 17 कॉस ए बराबर 8 तब 15 साइन ए माइनस 8 कॉस सी का मान ज्ञात कीजिए। तो मान ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हमें समकोण त्रिभुज की जरूरत पड़ेगी। हमने ये बना लिया है जो ए बी सी त्रिभुज है, जिसमें एक कोण भी 90 अंश का है। तो देखिए दिया है हमारा 17 कॉस ए बराबर है 8 के, तो हम यहाँ से कॉस ए का मान निकालेंगे। कॉस ए का मान जब निकलेगा, यहाँ पर 8 ये 17 गुणा में है, दूसरी तरफ जाएगा तो भाग में हो जाएगा 8/17। ये इतना समझ आया। चलिए अब आगे करते हैं। देखिए कॉस ए बराबर हमारा क्या होता है, ये होता है आधार बटे कर्ण। कॉस ए या कॉस थीटा बराबर आधार बटे कर्ण होता है। मतलब यहाँ से आधार का मान हमें 8 मिल जाएगा और कर्ण का मान 17। तो देखिए ए है तो मतलब कोण यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर इसके सामने वाली भुजा लंब होगी, लंब ये होगी, नीचे वाली आधार, कर्ण तो फिक्स ही है। तो आधार हमारी है 8, तो ये लंब है, आधार हो जाएगा ये, और कर्ण है 17, तो 17 हो जाएगा यहाँ पर, राइट। अब देखिए अब हमें निकालना क्या क्या, देखिए हमें साइन ए की वैल्यू चाहिए और कॉस सी। साइन ए बराबर होता है लंब बटे कर्ण, हमें लंब का मान ही नहीं पता, तो सबसे पहले हमें लंब का मान निकालना होगा। तो देखिए कैसे करा जाएगा ये, हम डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई करेंगे पाइथागोरस प्रमेय। तो यहाँ पर लिखिए पाइथागोरस प्रमेय से। दोस्तों आपको अगर समझ नहीं आ रहा होगा तो प्लीज़ पहले आप पिछली वीडियोस को ध्यान से देख लीजिए, हमने उसमें पाइथागोरस प्रमेय और रिलेटेड बेसिक क्वेश्चंस को सॉल्व करवाया हुआ है, तभी आप ये कर पाएंगे अच्छे से। पाइथागोरस प्रमेय हमारा होता है कर्ण का स्क्वायर, कर्ण मतलब यहाँ है एसी का स्क्वायर, कर्ण वाली भुजा का नाम हम एसी रख दे रहे हैं। एसी का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, लंब यहाँ पर है बीसी, मतलब बीसी का स्क्वायर और प्लस होता है हमारा आधार का स्क्वायर, आधार यहाँ है ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर, राइट। अब देखिए हमें कर्ण का मान पता है, ए सी का स्क्वायर मतलब 17 का स्क्वायर, हम यहाँ पर 17 का स्क्वायर कर देंगे। उसके बाद बी सी, बी सी में समय लंब, लंब ये पता नहीं तो आप उसे ऐसे लिखिए बी सी का स्क्वायर, फिर प्लस है ए बी, ए बी अर्थात ये वाला 8, तो यहाँ पर 8 का स्क्वायर। अब 17 का स्क्वायर हम कर देंगे, 289 आ जाएगा। फिर यहाँ बी सी का स्क्वायर, इसे हम ऐसे लिखा रहने देंगे, बराबर 8 का स्क्वायर हो जाएगा तो 64, सॉरी यहाँ पर प्लस है।
प्लस। अब देखिए हमें बी सी का मान चाहिए, इसलिए चौंसठ ही हमें दूसरी तरफ करना पड़ेगा, ये प्लस में है दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। तो पहले बी सी स्क्वायर को हम पहले लिख दे रहे हैं, बी सी स्क्वायर बराबर हो जाएगा चौंसठ इस तरफ आएगा तो माइनस में होगा, पहले इस तरफ जो है वो लिखेंगे दो सौ नवासी, फिर माइनस चौंसठ। अब B C square, B C square means अब इतने से हम माइनस कर देंगे तो आ जाएगा दो सौ पच्चीस। अब देखिए हमें बी सी स्क्वायर की वैल्यू मिल गई अभी, हमें चाहिए बी सी की वैल्यू। तो बी सी देखिए यहाँ स्क्वायर है, सिंपल सी बात है, हम दोनों पक्षों का वर्गमूल कर देंगे, इस तरफ से स्क्वायर हटेगा और दूसरी तरफ वर्गमूल लग जाएगा। तो बी सी बराबर हो जाएगा अंडर रूट दो सौ पच्चीस, ये अंडर रूट में। तो आपको पता है बी सी ये दो सौ पच्चीस है, पंद्रह का स्क्वायर, तो हमें ये बी सी मिल गया। बी सी मीन्स ये लंब, तो यहाँ पर लिख दीजिए लंब, ये पंद्रह। तो देखिए अब हमें यूज क्या क्या हुआ, यहाँ पर साइन ए यूज हुआ है और कॉस सी यूज हुआ है। तो चलिए हम यहाँ पर कर लें, इसलिए ये जो लिखा हुआ है पहले आप क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, पंद्रह साइन ए माइनस आठ कॉस सी, यही है। अब देखिए पंद्रह गुणे में साइन ए, साइन ए मतलब होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब देखिए ए है, ए वाली यहाँ भुजा है, उसके सामने वाली भुजा लंब हो गई, लंब हो गई पंद्रह, पंद्रह बटे कर्ण, कर्ण कितना है सत्रह, तो यहाँ पर आप सत्रह लिख दीजिए, माइनस अब यहाँ है आठ cos C, cos C means होता है कॉस सी, देखिए यहाँ पर है तो उसके सामने वाली भुजा होगी लंब, ये लंब होगी, ये आधार होगी, तो कॉस सी बराबर होगा होता है हमारा आधार बटे कर्ण, तो आधार मतलब ये होगी लंब, तो आधार ये होगी पंद्रह बटे सत्रह। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ हो जाएगा पंद्रह बटे सत्रह। अब देखिए कटेगा तो है ही नहीं कोई, यहाँ पंद्रह ऊपर है, यहाँ भी ऊपर ही है। देखिए फिर पंद्रह का गुणा पंद्रह में कर देंगे, दो सौ पच्चीस बटे में हुआ यहाँ पर सत्रह, फिर माइनस पंद्रह गुणा आठ में कर देंगे एक सौ बीस, फिर पूरे बटा सत्रह। अब देखिए दोनों का एलसीएम सत्रह ही आएगा, यहाँ पर है दो सौ पच्चीस, फिर है माइनस एक सौ बीस, राइट। अब आपको इतने में से इतना माइनस कर देना है, तो ये आ जाएगा ये एक सौ पाँच और नीचे सत्रह ही वैसे लिखा रहेगा, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर, क्योंकि कटेगा ही नहीं। अब I hope आपको ये समझ आया होगा। दोस्तों अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम होगी आप हमें कमेंट बॉक्स में या instagram पर हमें पूछ सकते हैं, हम आपको रिप्लाई ज़रूर देंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सातवें सवाल को शुरू करने से पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों देखिए सवाल है हमारी, यदि टेन ए बराबर तीन बट्टे चार तब दिखाइए कि sine A into cos A बराबर बारह बटे पच्चीस। तो देखिए इसे कैसे हल करेंगे, हमें देखिए इसमें सिद्ध करना है, मतलब हमें इतने को सॉल्व करना है, लास्ट में आंसर हमारा बारह बटे पच्चीस आना चाहिए। तो देखिए टेन ए बराबर तीन बटे चार है, तो टेन ए या टेन थीटा बराबर क्या होता है, ये लंब बटे आधार होता है, ये आप सभी को पता है, लंब बटे आधार। तो यहाँ पर टेन ए है, ए है तो हम कहाँ पर कोण मानेंगे, जहाँ ए लिखा होगा यहाँ देखिए ए है तो कोण यहीं पर बनेगा, तो यह कोण बनेगा तो इसके सामने भुजा लंब होगी, लंब ये और आधार कहाँ जाएगा, ये आधार कर्ण वाली रेखा होगी। तो टेन ए बराबर लंब बटे आधार, तो लंब हो जाएगा हमारा तीन, आधार हो जाएगा चार। तो हमें देखिए कर्ण का मान चाहिए, तो कर्ण का मान चाहिए तो हमें क्या करेंगे, हम सिंपली पाइथागोरस पर में अप्लाई कर देंगे। तो देखो हमारा होता है कर्ण का स्क्वायर, कर्ण मीन्स यहाँ पर ए सी लिख रहे हैं हम, ए सी का स्क्वायर, आप ऐसा भी लिख सकते हैं ए सी का स्क्वायर लिखिए, या फिर आप कर्ण का स्क्वायर डायरेक्ट लिखिए तो बड़ा पड़ जाएगा, हम स्मॉल में लिख देना शॉर्ट में। बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, लंब हमारा है बी सी, तो बी सी का स्क्वायर प्लस आधार हमारा है ए बी, तो यहाँ पर ए बी का स्क्वायर, राइट। अब देखिए बी सी, बी सी का मान तीन दिया हुआ है हमें, तो हम यहाँ पर तीन का स्क्वायर कर देंगे plus A B, A B का मान चार दिया हुआ है तो हम यहाँ पर चार का स्क्वायर कर देंगे। दोस्तों हम आशा करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा। दोस्तों अगर आपको समझ नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा ताकि हम और अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तीन का स्क्वायर कर देंगे नौ हो जाएगा, प्लस यहाँ पर चार का स्क्वायर कर देंगे सोलह आ जाएगा, तो सोलह में जब हम नौ जोड़ देंगे तो पच्चीस आ जाएगा। ये हमें मान मिला ए सी स्क्वायर का, राइट। तो अब हमें मान चाहिए ए सी का, तो ये ए सी स्क्वायर था। तो देखिए हम पहले ही आपको बता चुके हैं, अब दोनों तरफ हम वर्गमूल करते हैं। तो यहाँ पर ए सी स्क्वायर था तो ये एक बार हो जाएगा जब हम अंडर रूट लगाएंगे, यहाँ पर अंडर रूट पच्चीस आ जाएगा, तो ए सी का मान ये आ जाएगा पाँच, क्योंकि पच्चीस पाँच का स्क्वायर है, मतलब ये कर्ण हमारा मिल गया पाँच। I hope आपको समझ आया होगा। अब देखिए साइन ए और कॉस ए यहाँ पर यूज हुआ है, तो यहाँ पर लिखिए इसलिए sine A, sine A into में है कॉस ए, कॉस ए हम यहाँ पर एल एच एस कर रहे हैं, एल एच एस, राइट। यहाँ पर ये साइड काम कर रहे हैं। साइन ए बराबर होता है हमारा लंब बटे कर्ण, यहाँ पर ए है तो इसके सामने भुजा हो जाए लंब और ये हो जाएगा कर्ण, तो लंब बटे कर्ण आ जाएगा तीन बटे पाँच। फिर है इंटू मतलब गुणा, फिर कॉस ए, कॉस ए होता है हमारा आधार बटे कर्ण, तो आधार हमारा ये सामने वाला लंब था तो ये हो जाएगा आधार, मतलब चार बटे पाँच, चार बटे पाँच। अब हम गुणा कर देंगे, चार का गुणा तीन में करेंगे आएगा बारह, पाँच गुणा पाँच में करेंगे पच्चीस, तो ये हो गया हमारा किसके बराबर आर एच एस के, हो गया हमारा प्रूफ, यही तो आ रहा है बारह बटे पच्चीस। तो दोस्तों चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों हमारी अब आठवीं सवाल है। आठवीं सवाल हमारे यदि साइन अल्फा बराबर एक बट्टे दो और अल्फा एक न्यून कोण है, न्यून कोण आप सभी को पता है नब्बे अंश से कम, मतलब नब्बे अंश वाला कोण यहाँ पर आप अल्फा नहीं मान सकते, चाहे वो ए को आप मानिए या सी को मानिए। तब three cos alpha minus four cos cube alpha का मान ज्ञात कीजिए। हमें दिया साइन अल्फा बराबर एक बट्टे दो, अल्फा का मान चाहे आप इधर मानिए या फिर इधर, हम इधर मान रहे हैं। साइन अल्फा साइन अल्फा या थीटा कुछ भी होना चाहिए, तो होता हमारा लंब बटे कर्ण, मतलब लंब का मान एक हो जाएगा, कर्ण का मान दो, लंब बटे कर्ण, तो कोण के सामने वाले भुजा लंब होती है, ये हो गया ए, कर्ण ये हो गया दो, राइट। अब हमें इसका ए बी का मान चाहिए, तो हम पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे। तो पाइथागोरस प्रमेय हम होता है कर्ण का स्क्वायर, कर्ण मतलब यहाँ पर ए सी है तो हम लिखेंगे ए सी का स्क्वायर बराबर लंब लंब का स्क्वायर, लंब हमारा बी सी, हम लिखेंगे बी सी का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, आधार हमारा ए बी है तो यहाँ पर हम ए बी लिखेंगे, ए बी का स्क्वायर। तो देखिए हमें कर्ण दिया हुआ है, कर्ण हमारा है दो, तो हम दो का स्क्वायर कर देंगे। बी सी हमें एक दिया हुआ है तो एक का मान हम यहाँ रख देंगे, plus A B, A B देखिए हमें निकालना ही है तो हम ए बी को वैसे लिखेंगे, ए बी मीन्स आधार, आधार का स्क्वायर, दो का स्क्वायर करेंगे चार, बराबर यहाँ एक का स्क्वायर एक ही रहेगा, प्लस ये हो बचा ए बी का स्क्वायर। हमें ए बी का मान चाहिए इसलिए ये प्लस वाला वन है, इसे दूसरी तरफ कर देंगे, तो ए बी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा चार, ये प्लस वन था उस तरफ जाएगा तो माइनस वन होगा, राइट। अब देखिए ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर हमारा आएगा चार में से हम घटाएंगे बचेगा तीन, फिर से हम दोनों पक्षों का वर्गमूल कर देंगे तो ए बी बराबर हो जाएगा हमारा अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन किसी का स्क्वायर है नहीं, तो ए बी का मान यहाँ पर अंडर रूट तीन मिल गया। अब आप देखिए हमें इस, इस सवाल को हल करना है, इसमें देखिए कॉस अल्फा और कॉस अल्फा बार बार यूज हो रहा, तो यहाँ पर आप इसलिए पहले कॉस अल्फा का आप मान निकाल लीजिए। अल्फा तो उसके सामने वाला लंब होगा, कॉस अल्फा बराबर होता है हमारा आधार बटे कर्ण, तो लंब और ये वाला हो जाएगा आधार, आधार है अंडर रूट तीन बटे कर्ण हो जाएगा हमारा दो। ये अब हमें चाहिए क्या, ये सवाल, तो आप पहले से नोट कर लीजिए, three cos alpha minus four cos cube alpha, इसका मान चाहिए तो कॉस अल्फा का मान इतना है, आप इतने की जगह रख दीजिए तीन, क्योंकि ये गुणा में है, कॉस अल्फा का मान अंडर रूट तीन बटे दो, फिर minus four cos cube alpha है, मतलब चार गुणे कॉस अल्फा का मान ये है, इसी की जगह आप रख दीजिए अंडर रूट तीन बट्टे दो का होल क्यूब, राइट। इतना समझ आया आपको। चलिए अब तीन का गुणा अंडर रूट तीन में कर देंगे तो ये आ जाएगा तीन अंडर रूट तीन बट्टे दो, क्योंकि देखिए अंडर रूट के अंदर है, अंडर रूट के बाहर है।
माइनस अंडर रूट तीन का क्यूब करना है। क्यूब करने के लिए देखिए इधर कैसे होता है, जैसे हमें मान लीजिए अंडर रूट तीन का स्क्वायर करना हुआ, स्क्वायर करना हो तो अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट तीन, ये कितना आ जाएगा, तीन से तीन ये अंडर रूट हट जाएगा, केवल बचेगा तीन। किसी भी संख्या का अगर हम अंडर रूट का स्क्वायर करते हैं तो केवल अंडर रूट हट के वही संख्या आ जाती है। और अगर हम क्यूब करेंगे, यहाँ क्यूब करेंगे अगर, ये देखिए अंडर रूट तीन फिर गुणे में अंडर रूट तीन, यहाँ पर तीन बार गुणा होगा, तो आपको पता है दो बार गुणा होता है तो तीन आ जाता है, इतने की जगह आ गया तीन, फिर गुणे अंडर रूट तीन, तीन और अंडर रूट तीन का गुणा होगा तो कितना आएगा ये तीन अंडर रूट तीन, राइट। इतना समझ आया? ये देखिए इसे आपको समझ लेना अच्छे से ना, रफ काम कर लेना इसे। तीन अंडर रूट तीन इतने का क्यूब आया तो फोर इंटू इतने का क्यूब आया थ्री रूट थ्री। अब दो का क्यूब भी होगा, दो का क्यूब आ जाता है आठ। इतना समझ आया? अब देखिए चार से ये कटेगा दो बार में, इस तरह बचता है तीन अंडर रूट तीन बटे दो माइनस, यहाँ भी बचा तीन अंडर रूट तीन बटे दो। तो क्या हो देखिए जैसे एक में से एक माइनस करेंगे जीरो आ जाता है, तो तीन अंडर रूट तीन बटे दो में से हम इतना माइनस करेंगे तो ये जीरो आ जाएगा। तो ये हो गया हमारी सवाल, मतलब three cos alpha minus four cos cube alpha का मान हमारा आ गया जीरो, राइट। आपको समझ आया होगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम नौवें सवाल को भी हल कर लेते हैं। दिया हमारी सवाल, यदि कॉस थीटा बराबर दो बट्टे तीन तब two sec square theta plus two tan square theta minus nine का मान ज्ञात कीजिए। आपको जैसे हमने पिछले सवाल बताया बिल्कुल सेम वैसे ही है। देखिए क्या करना है, कॉस थीटा हमारा दिया हुआ मतलब आधार बटे कर्ण, तो एक हो जाएगा आधार और एक कर्ण मिल जाएगा, तो बचेगा लंब। हमें लंब का पहले मान निकालना होगा। फिर जब तीनों हमारा मिल जाएंगे त्रिकोण, मतलब कर्ण, लंब और आधार, तो हमें सेक थीटा का मान निकालना होगा और टेन थीटा का मान निकालना होगा, फिर इसी में रख देना है, तो हो जाएगी हमारे सवाल। तो चलिए हल करते हैं। सबसे पहले दिया हुआ है कॉस थीटा बराबर है दो बटे तीन। मान लीजिए अगर यहाँ दो अकेले कॉस थीटा बराबर दो अकेले होता तो घबराइएगा मत, क्योंकि दो बटे एक तो होता ही है ना, मतलब आधार आधार बटे कर्ण, तो आधार दो जाए कर्ण एक हो जाएगा। बट अभी यहाँ पर कॉस थीटा बराबर दो बटे तीन हमारा दिया हुआ है, तो ये होता है आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, तो आधार का मान हमारा ये हो जाएगा दो। मतलब देखिए पहले कोण अगर हम थीटा यहाँ मान ले रहे हैं, थीटा यहाँ मानेंगे तो उसके सामने भुजा लंब होगी, नीचे वाली होगी आधार, तो आधार होगा यहाँ पर दो और कर्ण हो गया हमारा तीन। तो चलिए अब हमें लंब का मान चाहिए, तो हम किससे निकालेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से। तो आप पहले ही पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए।
पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय हमारा होता है कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर। दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं आ रहा प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ताकि हम और अच्छे से आपको कहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है हम और अच्छे से समझा सकें। चलिए, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, हमारे हिसाब से आपको अभी तक सवाल जितनी बताएं इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अभी तक सारे सवाल बिल्कुल ही इजी थी टेंथ स्टैंडर्ड के लिए। कर्ण का स्क्वायर मतलब यहाँ पर है तीन का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर बराबर लंब, लंब हमें निकालना ही है, लंब का रेखा का नाम है बीसी, हम इधर बीसी लिख दे रहे हैं, बीसी का स्क्वायर प्लस आधार, आधार ये है दो का स्क्वायर, हम ऐसे लिख देंगे, तो तीन का स्क्वायर करेंगे नौ आ जाएगा ये, बीसी हमें निकालना ही है, ऐसे लिख देंगे इसे हम, प्लस दो का स्क्वायर चार। फिर देखिए बीसी का मान चाहिए तो ये प्लस में इसे दूसरी तरफ कर देंगे, तो इस तरफ बचेगा बीसी का स्क्वायर बराबर ये चार दूसरी तरफ जाएगा तो पहले लिखा जाएगा नौ फिर माइनस चार। अब देखिए बीसी स्क्वायर का मान हमें मिल गया, नौ में चार माइनस कर देंगे बचेगा पाँच। अब फिर हमें मान चाहिए बीसी बीसी का, तो हम दोनों पक्षों का वर्गमूल कर देंगे, तो वर्गमूल पाँच का होगा नहीं तो इसके ऊपर अंडर रूट लग जाएगा, तो ये मिल गया हमें लंब अंडर रूट पाँच। तो देखिए क्या क्या यूज हुआ है, सेक थीटा यूज हुआ है और टेन थीटा यूज हुआ है। तो आप पहले इधर मान निकाल लीजिए, इसलिए सेक थीटा, सेक थीटा होता हमारा कॉस थीटा आधार बटे कर्ण, इसी का उल्टा कर्ण बटे आधार हो जाएगा। तो देखिए कर्ण हमारा कितना था, ये तीन, तो तीन हो गया बटे आधार हमारा दो था तो हो गया दो। और टेन थीटा क्या था हमारा, टेन थीटा होता होता है हमारा लंब बटे आधार, तो लंब ये अंडर रूट पाँच आधार दो, तो ये हो जाएगा अंडर रूट पाँच बटे दो, राइट। I hope आपको इतना समझ आया होगा बिल्कुल अच्छे से। चलिए अब आगे वाले क्वेश्चन को हल कर लेते हैं। तो हमें है दिया two sec square theta plus two tan square theta minus nine, इसका हमें मान चाहिए। तो यहाँ देखिए दो गुणा में है, सेक स्क्वायर है मतलब सेक थीटा का मान है तीन बटे दो, इसका हमें स्क्वायर कर देना है। उसके बाद है plus two tan square theta, sorry यहाँ भूल गए, टू इंटू टेन थीटा का मान हम निकाले ये अंडर रूट पाँच बटे दो, तो अंडर रूट पाँच बटे में है दो, इसका स्क्वायर, तो हम इसका स्क्वायर कर देंगे, ये माइनस नौ। फिर दो गुणे तीन का स्क्वायर कर देंगे नौ और दो का स्क्वायर कर देंगे चार, फिर हो गया प्लस, फिर दो गुणे अंडर रूट पाँच का स्क्वायर करेंगे तो आपको अभी हमने पहले बताया केवल अंडर रूट हट जाएगा, राइट। अब दो का स्क्वायर कर देंगे हो गया चार, फिर माइनस नौ बचा इधर।
अब यहाँ से देखिए कटेगा, दो से काट दीजिए दो बार में, ये भी कटेगा दो बार में, तो हमारा बचा इधर नौ बटे दो, फिर प्लस, फिर पाँच बटे दो, फिर इधर माइनस नौ। अब आपको भिन्न करना अच्छे से ही आता है। सबका एलसीएम देखिए दो है तो एलसीएम दो ही आएगा, ऊपर यहाँ पे वही संख्या सेम रहेगी, नौ प्लस पाँच फिर माइनस दो का एलसीएम वाले का गुणा नौ में हो जाएगा, आ जाएगा अट्ठारह। तो पहले प्लस कर दीजिए, नौ में पाँच जोड़ देंगे आएगा चौदह, फिर माइनस अट्ठारह, पूरे का बटा दो। चौदह में से हम अट्ठारह माइनस करेंगे तो बचेगा माइनस चार, क्योंकि जो बड़ा हुआ चिन्ह उसी का लगा जाए लिखा जाएगा। अट्ठारह बड़ा था उसके आगे माइनस लिखा था, पूरे बटा दो, दो से भी कट जाएगा, तो कितना हमारा आंसर आ गया माइनस दो। तो ये हो गया हमारा आंसर। दोस्तों I hope आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो इसी तरह से अब दसवीं सवाल भी है, चलिए अब हम दसवीं सवाल को हल कर लेते हैं। फ्रेंड्स हमारे दसवें सवाल देखिए अब ध्यान से। यदि त्रिभुज एबीसी में कोण ए समकोण है, यहाँ पर देखिए समकोण जहाँ पर बना है उसे आपको बिंदु ए मानना है, जिसमें ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, ए है मान लेते हैं हम कि ये है बी, ए बी बराबर है ये पाँच सेंटीमीटर। उसके बाद और बी सी मान लेते हैं बी और ये सी, ये बी सी हो जाएगा ये बारह सेंटीमीटर। तब साइन बी कॉस सी और टेन बी का मान ज्ञात कीजिए। फिर देखिए हमें ये अगर हमें कोण इसमें दिया नहीं है, हम किससे माने, हम मान लेते हैं ये थीटा है। ये अगर ये थीटा है, हमें थीटा मानने की जरूरत ही नहीं, इसमें देखिए बी सी बी दिया हुआ है, तो देखिए हम बी मानेंगे उसके सामने वाली भुजा लंब होगी। तो देखिए हमें अभी एक भुजा का मान नहीं पता है, तो सिंपली हम कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय। तो डायरेक्ट आप लगा दीजिए पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय हमारा था कर्ण का स्क्वायर, कर्ण रेखा का नाम है बी सी, तो हम यहाँ लिखेंगे बी सी का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर, लंब हमारा होगा ये, आप चाहे ए सी लिखिए, बात वही होगी, हमें तीसरी भुजा का मान निकालना है। हम चलिए लिख दे रहे हैं ए सी का स्क्वायर फिर प्लस ए बी का स्क्वायर, लंब का स्क्वायर प्लस सॉरी यहाँ पर ए बी आधार का स्क्वायर हो गया ये। इसके बाद बी सी का मान है बारह, तो आप यहाँ पर लिखिए बारह का स्क्वायर फिर बराबर ए सी, ए सी का मान हमें चाहिए ही, तो ए सी वैसे लिखा रहने दीजिए। फिर है plus A B, A B का मान है यहाँ पर पाँच, तो हम लिख देंगे पाँच का स्क्वायर। अब बारह का स्क्वायर कर देंगे एक सौ चौवालीस आ जाएगा ये, बराबर ए सी का मान हमें चाहिए ही, तो ए सी स्क्वायर वैसे रहने देंगे, सॉरी यहाँ पर प्लस है तो प्लस लगाइए, पाँच का स्क्वायर पच्चीस। अब देखिए हमें ए सी का स्क्वायर का मान चाहिए, तो हम क्या करेंगे, ये ए सी के स्क्वायर मान चाहिए, ये प्लस में है दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो यहाँ लिखिए ए सी एक सौ चौवालीस माइनस पच्चीस, इस तरह बचा केवल ए सी का स्क्वायर। अब क्या करेंगे, इसमें माइनस कर देंगे हम। अब एक सौ चौवालीस में से हम पच्चीस माइनस कर देंगे, यह आ जाएगा एक सौ उन्नीस बराबर हुआ ये ए सी का स्क्वायर। हमें ए सी का मान चाहिए तो हम दोनों पक्षों का वर्गमूल कर देंगे। इस तरफ स्क्वायर था तो केवल एक बचेगा, इस तरफ वर्गमूल करेंगे तो अंडर रूट एक सौ उन्नीस आ जाएगा। तो हमें एक आधार का मान मिल गया, मतलब ए सी का मान अंडर रूट एक सौ उन्नीस मिल गया। तो आप जो जो मान निकालने कहा गया निकाल दीजिए। साइन बी, साइन बी का अगर हम मान निकालेंगे, साइन थीटा या साइन बी जो भी हमारा होता है लंब बटे कर्ण, तो देखिए बी है तो बी के सामने वाली भुजा होगी लंब, ये अंडर रूट एक सौ उन्नीस है, लंब बटे कर्ण, तो ये हो जाएगा अंडर रूट एक सौ उन्नीस बटे बारह, राइट हो गया ये। ऐसे cos C, cos C, C वाला जब लेंगे हम तो इसके सामने वाली भुजा लंब होगी। कॉस सी होगा हमारा आधार बटे कर्ण, तो फिर से आधार अंडर रूट एक सौ तेरह, ओ सॉरी एक सौ उन्नीस, अंडर रूट एक सौ उन्नीस बटे कर्ण, कर्ण हमारा है बारह, ये हो गया। फिर से हमारा ये भी अब है tan B, tan B, tan theta हमारा होता है लंब बटे आधार, तो बी है, बी के सामने वाली भुजा होगी लंब, तो लंब हो गया अंडर रूट एक सौ उन्नीस बटे में आधार, आधार हो जाएगा हमारा पाँच, तो ये हो गया हमारा आंसर। दोस्तों आज की वीडियो हम बस हम इतना ही पढ़ेंगे, इसके अगर आगे वाले सवाल हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।